तो दोस्तों आज संडे है और संडे हम यूजुअली आते हैं आपसे बात करने के लिए लाइव, और वहाँ हम डिस्कस करते हैं कि आपका प्रिपरेशन कैसा चल रहा है, क्या कुछ और आपके प्रिपरेशन में कमी रह रही है, क्या आपको आने वाले वीडियोस मिलने वाले हैं, इन सबसे ऊपर हम डिस्कस करते हैं। लेकिन आज हम लाइव ना आके ये सेशन लेके आए हैं और इसके पीछे का रीजन ये है कि लास्ट वीक हमने जो मोमेंटम गेन किया है, हमने पूरा का पूरा सिंप्लीफिकेशन कंप्लीट किया, साथ ही साथ पिछले साल के आने वाले क्वेश्चंस को लाइव डिस्कस किया, और वो मोमेंटम को मैं कहीं ना कहीं ब्रेक नहीं करना चाहता, इसीलिए मैं आज आपके सामने एक नया टॉपिक लेके आया हूं Quadratic Equations के ऊपर। और यहाँ पे बेसिकली हम सॉल्व करेंगे Quadratic Equations के उन सवालों को जहां पे आपके एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कुछ कोएफिशिएंट्स होते हैं। ये बच्चों को अक्सर तंग करते हैं, एग्जाम्पल्स आपके सामने ऑलरेडी डिस्प्ले हुए हैं। ये बच्चों को काफी तंग करते हैं क्योंकि जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो उनके फैक्टर्स निकालने में दिक्कत होती है। क्या कुछ ऐसा ट्रिक्स है जिनको आप plus plus minus minus symbol से ही पता लगा सकते हैं कि कौन सा बड़ा होगा कौन सा छोटा होगा? ये सारी के सारी चीजों के ऊपर इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। Hello friends, myself Kaushik Mohanty, welcome to our channel Career Definer. तो सबसे पहले एक बेसिक सवाल लेते हैं, उसके बाद हम बढ़ेंगे धीरे धीरे अपने एडवांस सवालों की ओर। तो पहला सवाल आपके सामने है, ये आप खुद कर सकते हैं मेरे ख्याल से, थर्टीन एक्स प्लस ट्वेंटी बराबर जीरो, और दूसरा इक्वेशन है आपके पास three y square minus y minus ten is equal to zero. अब यहां पे बात ये रहा कि अगर आपको नॉर्मल वाला Quadratic Equation देता जहां पे एक्स स्क्वायर का कुछ कोएफिशिएंट नहीं होता तो आपको सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी को फैक्टराइज करना होता। लेकिन जब आपको एक्स स्क्वायर का कुछ भी कोएफिशिएंट मिले तो डरिएगा मत, बस उस कोएफिशिएंट को इस कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए। ट्वेंटी इंटू टू कितना आ गया आपका, फोर्टी। अब आपको 40 को फैक्टराइज करने हैं और ऐसे दो फैक्टर्स 40 के निकालने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से तो 40 आना चाहिए, लेकिन सेकंड सिंबल आपका क्या है, एक Quadratic Equation में आपके पास दो सिंबल्स होते हैं, ये पहला सिंबल रहता है, ये दूसरा सिंबल। तो सेकंड सिंबल क्या है, प्लस, यानी कि इसके 40 के जो दो फैक्टर्स आएंगे उनको ऐड करने से आपको x का कोएफिशिएंट यानी कि 13 मिलना चाहिए। बेसिक है, पहला सवाल है इसलिए पूरा आराम से बताते हैं, उसके बाद जाएंगे रॉकेट की स्पीड में। तो यहाँ पे मुझे 40 के फैक्टर्स आपको दिख भी रहे होंगे, 8 और 5 को मल्टीप्लाई करने से 40 और 8 और 5 को मिलाने से 13। लेकिन हमने इसका कुछ और तरीका आपको कहा था, पहले 40 को फैक्टराइज कीजिए, छोटे छोटे नंबर से फैक्टराइज करना शुरू कर दीजिए। 2 यहाँ पे रहेगा 20 और रहेगा 2 यहाँ पे रहेगा 10। आप इस साइड को मल्टीप्लाई करते चलिए, देखते रहे, मतलब 2 इंटू टू कितना आ रहा है 4 और ये कितना आ रहा है 10, 10 और 4 कितना होगा 14, लेकिन आपको चाहिए 13, तो अब तक नहीं मिल रहा। तो जब तक ना मिले आप मल्टीप्लाई करते जाइए। जैसे कि अब देखिए 2 इंटू टू इंटू टू कितना आ गया आपके पास 8, और यहाँ पे आपके पास इंडिविजुअल कितना बचा 5। 8 और 5 को मल्टीप्लाई करने से 40 तो आएगा, साथ ही साथ 8 और 5 को सेकंड सिंबल यानी कि जोड़ने से x का कोएफिशिएंट यानी कि 13 आ जा रहा है। तो अभी आपका काम क्या है, आपको पहले बड़े नंबर को डालना है फिर छोटे नंबर को डालना है। लेकिन अभी भी उसके कुछ और चीजें हैं, जैसे कि आपको सिंबल्स पता लगाने हैं। सिंबल्स का हमने टेक्निक आपको कहा था कि अगर आपके इक्वेशन के दो सिंबल प्लस प्लस होंगे तो उनके जो दो रूट्स आएंगे वो माइनस माइनस आएंगे। अगर इक्वेशन माइनस प्लस में है तो प्लस प्लस, अगर माइनस माइनस में है तो प्लस माइनस, और अगर प्लस माइनस में है तो माइनस प्लस। पहले आपको हमेशा बड़ा वैल्यू रखना होता है, फिर स्मॉलर वैल्यू। ये आपके रूट्स के टेबल है और ये आपका इक्वेशन का टेबल है। इतना तक क्लियर है सर? समझ नहीं आया। समझने के लिए देखिए यहाँ पे इक्वेशन का पहला सिंबल और दूसरा सिंबल क्या है, प्लस प्लस। तो यहाँ पे देखिए इक्वेशन प्लस प्लस ये रहा ना, प्लस प्लस, और अगर इक्वेशन प्लस प्लस में रहेंगे तो रूट्स आपके क्या आएंगे, माइनस माइनस। तो डाल दीजिए बस यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस। इतना काम खत्म हो जाता अगर आपके एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नहीं होते, लेकिन जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है टू, उसको बस आपको आखिर में डिवाइड कर देने हैं कि ये सर टू डिवाइड हो गया तो मेरे आंसर रूट्स आ चुके हैं। तो माइनस एट बाई टू आपका कितना आएगा, माइनस फोर आएगा, और ये माइनस फाइव बाई टू आपका कितना आएगा, माइनस टू पॉइंट फाइव। सर समझ कुछ नहीं आया। अब ये वाला एग्जाम्पल देखिए, बढ़िया से समझाते हैं। अब आपको पहले क्या करना है, टेन इंटू थ्री को मल्टीप्लाई करना है, कितना हो जाएगा थर्टी। थर्टी को तोड़िए, दो ऐसे फैक्टर्स में तोड़िए जिनको सब्ट्रैक्ट करने से, सर वहां तो ऐड किए थे, अरे वहां पे सेकंड सिंबल प्लस था, यहाँ पे सेकंड सिंबल क्या है, माइनस है, तो सेकंड सिंबल माइनस मतलब उन दो फैक्टर्स को सब्ट्रैक्ट करने से आपका y का कोएफिशिएंट, y का कोएफिशिएंट सर कुछ नहीं है, वन डाल दीजिए। तो क्या करेंगे आप, पहले थर्टी को लिखिए, थर्टी को पहले छोटे छोटे से कैंसिल कीजिए, तो टू में कैंसिल करने से फिफ्टीन टू, फिफ्टीन से टू जाएगा तो क्या एक आ रहा है, नहीं, और एक बार कैंसिल कीजिए, ये थ्री में कैंसिल होगा, ये फाइव। अब इस साइड के नंबर्स को गुणा कर दीजिए, मल्टीप्लाई करने से टू इंटू थ्री सिक्स आ गया, और सिक्स और ये दूसरा नंबर क्या रहा फाइव, सिक्स और फाइव को माइनस करने से आपका वन आ रहा है, तो आपको परफेक्टली मिल चुके हैं। लेकिन हमेशा की तरह पहले आपको बिगर वैल्यू बड़े वैल्यू को डालना है, फिर छोटा वैल्यू स्मॉलर वैल्यू, तो छह और पांच में बड़ा वैल्यू छह, दूसरा छोटा वैल्यू पांच, यहां तक क्लियर है। अब इक्वेशन का सिंबल देखिए, पहला सिंबल माइनस है, दूसरा सिंबल माइनस है, और अगर इक्वेशन के सिंबल माइनस माइनस रहेंगे तो रूट्स क्या आएंगे आपके, प्लस माइनस, तो ये आपका आ गया प्लस, ये आपका आ गया माइनस। ये सीक्वेंस मैटर करता है बहुत। अब लास्ट को चीज है, जो वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट आपने स्टार्टिंग में मल्टीप्लाई किया था उसको बस डिवाइड कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। मतलब यहाँ पे कितना डिवाइड होगा थ्री, यहाँ पे कितना होगा थ्री। अब आपको बारी है कंपेयर करने की, तो कंपेयर कैसे करते हैं, देखिए x का एक वैल्यू माइनस फोर है, उसको y के दोनों वैल्यूज के साथ कंपेयर करने, यानी कि सिक्स बाई थ्री और सिक्स बाई थ्री कितना आएगा भाई, आराम से लिख दीजिए, ये टू होगा, ये माइनस वन पॉइंट सिक्स सिक्स होगा। तो माइनस फोर जो है वो टू से क्या है, छोटा है। सिमिलरली ये माइनस फोर जो है वो माइनस वन पॉइंट सिक्स सिक्स से भी छोटा है। देखिए ये गलती मत कीजिएगा, बच्चे अक्सर क्या कर देते हैं, माइनस फोर को बड़ा कर देते हैं, ऐसा गलती मत कीजिएगा। माइनस में जो वैल्यू छोटा होगा उसका ओरिजिनल वैल्यू ज्यादा होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं माइनस टू पॉइंट फाइव, तो माइनस टू पॉइंट फाइव और टू में कौन बड़ा है भाई, ऑब्वियसली टू पॉजिटिव है वो बड़ा होगा। और माइनस टू पॉइंट फाइव में माइनस वन पॉइंट सिक्स में कौन बड़ा है, माइनस वन पॉइंट सिक्स सिक्स बड़ा है। मतलब हर केस में आपके वाई के जो वैल्यूज है ना वो एक्स के वैल्यूज से ज्यादा आ रहे हैं, मतलब क्या आंसर आ जाएगा, एक्स लेस देन वाई। तो इतना था आपका कंपैरिजन। कंपैरिजन करने में दिक्कत नहीं होता बच्चों को, बच्चों को यूजुअली दिक्कत होता है फैक्टर्स निकालने में, और फैक्टर्स निकालने का तरीका हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में डिस्कस किया है, उस वीडियो को एक बार रेफर कर दीजिए, वो क्लियर आइडिया देगा। हम थोड़ा फास्ट इस वीडियो में जा रहे हैं ताकि अगर, और स्टार्टिंग में इसीलिए हमने समझा है कि अगर जिस लोगों ने पिछला वाला वीडियो नहीं देखा होगा वो इस वीडियो से पूरा क्लियरली समझ सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं जल्दी जल्दी से अपने सवालों की ओर, अब इमीडिएटली करते जाइए। Five x square plus sixteen x, खुद ट्राई कीजिए एक बार कि सर आप जो मेथड कह रहे हैं वो हो रहा है या नहीं, ठीक है, खुद एक बार ट्राई करते जाइए।
ये आपका आ गया दो इक्वेशंस। अब आपको पहले क्या करना है, 80, ठीक है, पहले क्या करना है 80। अब 80 को आपको फैक्टराइज करना है। फैक्टराइज करने से आपके क्या आएंगे, जैसे कि माइनस करने से 16 आना चाहिए, तो 80 को तोड़ो भाई, दो में ये गया 40 नहीं हो रहा है, माइनस फोर्टी से 2 गया तो कहाँ 16 रहेगा, तो और एक बार 2 देखिए यहाँ पे रह गया कितना 20। अब देखिए 2 इंटू टू कितना आ गया यहाँ पे 4, और 4 जब हम 20 से माइनस करते हैं तो 16 आ जाता है, तो पहले डाल दीजिए बड़ा नंबर 20, फिर डाल दीजिए छोटा नंबर 4। अब आगे क्या करना है, इक्वेशन का सिंबल प्लस माइनस है, प्लस माइनस है मतलब रूट्स क्या आएंगे माइनस प्लस, तो पहले माइनस लगा दीजिए फिर प्लस लगा दीजिए। अब भी काम खत्म नहीं हुआ, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट 5 है ना, उस 5 को लाके डिवाइड कर दीजिए। डिवाइड कर देने से ये आपका कितना आ गया देखिए माइनस फोर आ गया, ये आपका आ गया 0.8 प्लस वाला, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पे इसके रूट्स निकालते हैं। इसके रूट्स निकालने के लिए ये आपको मल्टीप्लाई करना है, ये मल्टीप्लाई करते ही ये 88 आएगा। 88 आते ही आपको ये कितना करना है, ऐसे करना है कि जैसे कि माइनस करने से आपका कितना आ रहा होगा 3 आ रहा होगा, तो 88 को तोड़िए, दो में यहाँ पे 44 माइनस करने से तो नहीं आ रहा है 3। अब और एक बार कीजिए 2 22, अब भी नहीं आ रहा है, देखिए 4 और 22 नहीं आ रहा। 2 अगर करेंगे तो देखिए 11 और ये 2 2 2 कितना हो गया 8, 11 से 8 जाएगा तो रहेगा कितना 3। सारे के सारे कंडीशन सेटिस्फाई हो रहे हैं, तो अभी मुझे पहले बड़े नंबर को डालना है 11, फिर छोटे नंबर को डालना है 8। इक्वेशन का सिंबल प्लस माइनस मतलब रूट्स के सिंबल माइनस प्लस। अब आपको क्या करना है, जो 4 आपने इनिशियली मल्टीप्लाई किया था उसको डिवाइड कर देना है। अब डिवाइड करते ही आपका कितना आ जाएगा 2.75, जो कि किसमें होगा माइनस में, और ये आपका कितना होगा प्लस टू। अब कंपेयर जब आप कर रहे हैं तो पूरा कंपेयर करने की मत सोचिए, आप सिर्फ इतना देखिए ये 0.8 जो है वो हमेशा इस नेगेटिव 2.575 से बड़ा रहेगा, और ये जो प्लस टू है वो हमेशा इस नेगेटिव माइनस फोर से बड़ा रहेगा। मतलब आपके कभी x बड़ा हो सकता है, कभी y बड़ा हो सकता है, तो आपको कोई ढंग का रिलेशन मिलेगा नहीं। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, relationship can not be established. और ये हमने ऐसे भी समझाया था कि कंपेयर करते वक्त अगर दो अपोजिट सिंबल आपको मिल जाएंगे तो रिलेशन कभी नहीं बन सकता। लेकिन इस सवाल को पूरा सॉल्व करना था क्या? नहीं। इस सवाल को हम मैक्सिमम कितना सेकंड में करेंगे, 5 सेकंड। जैसे कि हमने थंबनेल में कहा है ये सवाल 5 सेकंड में होगा, गारंटी देके बताते हैं कैसे। उसको जानने के लिए आपको सॉल्व किए बिना आंसर निकालना है। कैसे सर? आपको बस देखना है कि प्लस माइनस में इक्वेशन है तो इसके जो रूट्स आएंगे क्या आएंगे, माइनस प्लस आएंगे। ये प्लस माइनस में इक्वेशन है मतलब इसके दो रूट्स क्या आएंगे, माइनस प्लस आएंगे। अब ये वाला प्लस को जब मैं इस वाले माइनस से कंपेयर करूंगा तो हमेशा प्लस बड़ा आएगा, और जब इस माइनस को मैं इस प्लस के साथ कंपेयर करूंगा तो माइनस छोटा आएगा। मतलब आपका x जो है वो कभी y से छोटा हो जा रहा है, कभी y से बड़ा हो जा रहा है, तो आपको कुछ ढंग का रिलेशन मिलेगा नहीं। तो आंसर क्या हो गया, relationship can not be established. Sir ये ट्रिक हमें कैसे पता चलेगा? बताए थे ना लास्ट वीडियो में, अगर दोनों इक्वेशन के सेकंड सिंबल माइनस होंगे तो वहां पे आपको रिलेशन कभी नहीं मिलेगा। ये चीज ध्यान रखिएगा, एग्जामिनर पूछ देता है, आप पूरा का पूरा रूट निकाल के आंसर निकालते हैं रिलेशन, लेकिन चालाक बच्चा जो होगा 5 सेकंड में आंसर करके निकल जाएगा एग्जाम का एक शीट लेके, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। इस सवाल को खुद थोड़ा पॉज करके ट्राई कीजिए, फिर हम समझाएंगे। इस सवाल को भी 5 सेकंड में कीजिए, 5 सेकंड, ठीक है, मैक्सिमम 5 सेकंड्स। जैसे कि हम बार बार थंबनेल में बताते हैं कि 5 सेकंड में कुछ आंसर्स बनेंगे आपके, तो डेफिनेटली बनने चाहिए।
तो इसको सर अगर हम पांच सेकंड में करेंगे तो कैसे? तो पांच सेकंड में करने के लिए आपको रूट्स तो कभी निकाल नहीं सकते पांच सेकंड में, तो सिर्फ और सिर्फ सिंबल्स पे फोकस कीजिए। प्लस प्लस है तो दो रूट्स क्या आएंगे, माइनस माइनस। अगर यहाँ पे माइनस प्लस है तो दो रूट्स क्या आएंगे, प्लस प्लस। अब मुझे बताइए ये प्लस प्लस हमेशा इस माइनस माइनस से क्या होगा, बड़ा। मतलब क्या कि माइनस का चाहे जो भी वैल्यू हो वो प्लस के किसी भी वैल्यू से हमेशा छोटा आना ही आना है। तो आपका आंसर क्या हो गया, एक्स लेस देन वाई। बिना कुछ रूट निकाले आंसर निकाल दे, लेकिन हम इतना ऐसा बताने नहीं आए हैं, हम पूरा का पूरा चीज को कंप्लीट करके ही जाएंगे आए हैं। तो, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले मल्टीप्लाई करेंगे, 45 लाएंगे, 45 को तोड़ेंगे, जैसे कि प्लस करने से 14 आ रहा होगा। कैसे तोड़ेंगे, 45 को 3 में कैंसिल कीजिए, कितना आ रहा है 15, 15 प्लस 3 18 आ रहा है, नहीं आ रहा है। फिर और एक बार देखिए 3, ये आ गया 5, अब 3 को 3 से मल्टीप्लाई कीजिए 9, और यहाँ पे 5, 9 प्लस 5 14 आ रहा है। तो पहले बड़ा नंबर 9 फिर छोटा नंबर 5, इतने प्रैक्टिस करवा रहे हैं आपको, ठीक है, आराम से कर पाएंगे। अब 9 और 5, अब यहाँ पे क्या करना है, इक्वेशन प्लस प्लस है तो रूट्स क्या आएंगे, माइनस माइनस। साथ ही साथ आपको क्या करना है, इस 3 को जो स्टार्टिंग में मल्टीप्लाई किया था उसको डिवाइड करना है, तो डिवाइड कर दीजिए, पूरा मत निकालिए इसका, ठीक है। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आ गया 42। 42 को ऐसे तोड़ने जैसे कि ऐड करने से 13 बन रहा होगा, तो 2 में कैंसिल करने से 21, 2 नहीं बन रहा है 13, फिर 3 में कैंसिल कर दीजिए 7, मल्टीप्लाई कर दीजिए 3 इंटू 2 6 और 7 मिलाने से 13 आ रहा है। तो आपके पहले बड़े नंबर यानी कि पहले 7 को रख दीजिए, फिर छोटा नंबर यानी कि 6 को रख दीजिए। अब आपका इक्वेशन जो है वो किसमें है, माइनस प्लस, तो आपके जो दो रूट्स आएंगे वो क्या आएंगे, प्लस प्लस आएंगे। साथ ही साथ इस 3 को डिवाइड करना मत भूलिए, इस सवाल में डिवाइड करना अगर भूल भी जाते तो फर्क नहीं पड़ता, क्यों? क्योंकि ये दोनों पॉजिटिव के वैल्यू इन दोनों नेगेटिव के वैल्यू से हमेशा बड़े रहेंगे। तो आपका आंसर क्लियरली क्या हो जाएगा, एक्स लेस देन वाई, जो कि आप सिंबल्स के थ्रू भी आराम से 5 सेकंड में आंसर निकाल सकते हैं। अब बारी आती है सबसे थोड़ा और लेंदी, थोड़ा और डिफिकल्ट, मतलब बड़े बड़े नंबर्स की ओर जाएंगे, क्योंकि बच्चे अक्सर इसका ट्रिक तो पता लगा लेते हैं लेकिन वही फैक्टर्स निकालने में दिक्कत करते हैं। तो इसीलिए हम प्रैक्टिस आपको करवा रहे हैं कि फैक्टर्स कैसे आप निकाल सके। तो अभी आपका नेक्स्ट सवाल, ये खुद ट्राई कीजिए, हर में हर क्वेश्चन खुद ट्राई कीजिए तभी मजा आएगा, ठीक है। प्लस 40x प्लस 64, और उसके बाद आपके लिए क्वेश्चन भी है, ठीक है, इंतजार कीजिए बस आपके क्वेश्चन का, और उसका आंसर तो मुझे डेफिनेटली कमेंट करके आप बताइएगा। तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे 64 4, और हाँ सर ये 5 सेकंड में आएगा कि ये नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि प्लस प्लस है तो रूट्स आएंगे माइनस माइनस, और ये प्लस प्लस है तो रूट आएंगे माइनस माइनस। अब ये माइनस इस माइनस से बड़ा होगा या छोटा होगा, इसके बारे में आप वैल्यू निकाले बिना कब कह सकते हैं, कभी नहीं। तो एग्जामिनर इतना भी बुद्धू नहीं है। तो इसी तरह के सवाल आपको मिलेंगे तो आपको पूरा रूट्स निकालना होगा। कैसे, 64 इंटू 4 आपका आ जाएगा 256, ठीक है। अब 256 को तोड़िए, जैसे ऐड करने से 40 बनता हो, कैसे करेंगे, 256 छोटे छोटे नंबर से कैंसिल कीजिए, 2 में कैंसिल करने से 128 नहीं बन रहा है, 2 में कैंसिल करने से 64, ये आपको प्रैक्टिस के साथ इमीडिएटली पता चलेगा, मैं तो कब से निकाल सकता हूं, ठीक है। 32 8 मुझे दिख रहा है, लेकिन आपके लिए बता रहे हैं, तो 32 ये आ गया, 2 इंटू 2 इंटू 2 8 आ गया, आपको मिल गया 32 और 8 मिलाने से 40 आ जा रहे हैं। पहले बड़ा नंबर 32 फिर छोटा नंबर 8, फिर आपके प्लस प्लस है तो माइनस माइनस, फिर आपके 4 है तो डिवाइड कर दीजिए 4, तो ये यहाँ पे रूट्स कितने आ गए माइनस एट, और दूसरा रूट कितना आ गया माइनस टू। यहां तक क्लियर है।
अब नेक्स्ट सवाल की बात करें तो 153 इंटू थ्री कितना होगा, यह होगा 459। तोड़िए, जैसे कि ऐड करने से 44 आता होगा तो 459 को 3 में कैंसिल कीजिए, 3 में कैंसिल करने से 153, फिर 3 में कैंसिल कीजिए, ये आपका आ गया 51, और ये नहीं आ रहा है क्या, 51 से 9 नहीं, अब तक नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे 3 कैंसिल करने से 17। अब देखिए 3 का क्यूब ये 27 आएगा और 27 में 17 मिलते ही आपको 44, बड़े बड़े नंबर्स भी मिल रहे हैं, बड़े बड़े नंबर्स भी आप कैलकुलेट कर पा रहे हैं, बस इस ट्रिक को फोकस कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे पहले रख दीजिए बड़ा नंबर 27, फिर छोटा नंबर 17, प्लस प्लस है तो रूट्स क्या आएंगे, माइनस माइनस, 3 को पहले स्टार्टिंग में मल्टीप्लाई किया तो, तो डिवाइड कर दीजिए, तो ये आपका कुछ आएगा बराबर, ये कितना आएगा देखिए माइनस नाइन, और ये आपका आएगा माइनस फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स, यहां तक क्लियर है, माइनस फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स। अब फोकस कीजिए कंपैरिजन की, तो x का दो वैल्यूज जो हैं वो x के क्या क्या वैल्यूज हैं आपके पास, माइनस एट है, उसको मुझे माइनस नाइन के साथ कंपेयर करना है और उसी माइनस एट को माइनस फाइव पॉइंट सिक्स के साथ भी कंपेयर करना है। सिमिलरली x का दूसरा वैल्यू क्या है, ये देखिए x इधर y माइनस टू, इसको भी मुझे माइनस नाइन के साथ कंपेयर करना है और माइनस फाइव पॉइंट सिक्स के साथ भी कंपेयर करना है। तो यहां पे अगर आप फोकस करें तो माइनस एट माइनस नाइन से बड़ा है, लेकिन माइनस एट माइनस फाइव पॉइंट सिक्स से छोटा है, और आगे कंपेयर करने की जरूरत है ही नहीं। क्यों? क्योंकि एक बार अगर मुझे अपोजिट सिंबल मिल गए या फिर कौन बड़ा कौन छोटा मैं क्लियरली नहीं कह पा रहा हूं, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, relationship can not be established. तो इस तरह के सवाल भी आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकते हैं बड़े। और लास्ट चीज, अभी का सवाल आपके सामने ऑलरेडी डिस्प्ले हो चुका है, प्लीज एक ही गुजारिश है आपसे, बस इतना ही एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं कि जो सवाल हम समझा रहे हैं उन्हीं के ऊपर फोकस करके जो सवाल हम आपको डिस्प्ले करवा रहे हैं यहाँ पे, आपका काम बस इतना है, उन सवालों को सॉल्व करके हमें कमेंट के थ्रू बताइए, और तो कुछ नहीं है, हम आपको और कुछ नहीं कह रहे हैं। तो बस इतना आप करते जाइए कि कमेंट्स देते चलिए ताकि हमें पता चल सके कि कौन लोगों ने हमारा वीडियो देखा, क्या उनको वीडियो से समझ में आया, जो हम समझाना चाहते हैं वो जाके सही जगह बैठ रहा है या नहीं। इन सारी चीजें हम तभी, हमें तभी पता चलेगा जब आप कमेंट करके हमें बताएंगे। साथ ही साथ ये कमेंट करना मत भूलिए कि आज का सेशन आपको कैसा लगा, लेकिन आपको गुमराह नहीं करना चाहते, इसीलिए लास्ट में ये भी बोल रहे हैं कि कई कबार इतने इजीली आपको ये जो रूट्स नहीं मिल सकते, तो वहां पे आपको थोड़ा शफल करना होगा, मतलब आपको 32 और 2 का पेयर लेना होगा। जैसे कि आपका कितना आएगा, सपोज आपका 64 और ये 4, मतलब 68। अगर इस 40 के जगह आपको 68 देता तो 68 बनाने के लिए आपको इतना आसान नहीं होना होता, आपको उन पेयर्स में से फिर पेयर करना होगा। इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो लाऊंगा, एक साथ अगर ले आएंगे तो सारी के सारी चीजें माइंड से ओवर मतलब उड़ जाएंगे, तो गायब हो जाएंगे, तो उसका कोई फायदा नहीं रहेगा। इस सेशन को हम बाद में लाएंगे क्योंकि उन तरह के सवाल आपको एग्जाम्स में नहीं मिलते, तो हम पहले फोकस एग्जाम्स में बनाते हैं ताकि हम प्रैक्टिस कर सकें पिछले तीन साल के क्वेश्चन और आपको आइडिया लग सके कि पिछले तीन साल के क्या-क्या सवाल आए हैं और कितने इजीली हम उनको सॉल्व कर सकते हैं इसी टेक्निक के साथ। तो चलिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आपने अब तक हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से टेलीग्राम ऐप ओपन कर दीजिए, सर्च कर दीजिए CAREER DEFINER, उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए ताकि वीडियो के लिंक, साथ ही साथ डिस्कशन के क्लास के टाइमिंग्स और साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस आपके साथ वहां पे डिस्कस हो सके। साथ ही साथ अगर इस चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर चैनल को बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ऐसे ही हमारे ऊपर प्यार बरसाते रहिए, कमेंट करना मत भूलिए, जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए CAREER DEFINER। तब तक कीप लविंग, कीप सपोर्टिंग।